आप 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 मलीर राव अन्वार भारी नफ़ी के हमरा बकरजोन में कौजा इजहर अलहसन की रहाइचगा पहुंचे बता दे और उन्हें हद कड़ी लगाकर वक्त कर बंद गाड़ी में बिठा कर साथ ले गए इस मौके पर MQP पाकिस्तान के सरवरा डॉक्टर फारुक सर्थार समयत एहम रहनुमा भी मौजूद थे जिनकी राओ अन्वार से तर्ख कलामी भी हुई जबके इस दौरान डॉक्टर फारुक सर्थार फारुक सर्थार के साथ लिप्टे रहे कौजा इजार उन्हसन की गरिफ्तारी के बार फारुक सर्थार ने मीडिया से गुस्तबू करते हुए का कि मामला लंदन से पार्टी चलाने का नहीं बलके मामला MQM दुश्मेनी है स्यासिय और जमूरी निजाम की इस से ज्यादा बेतौकीरी नहीं हो सकती बगहर वारेंटे की रिफ्तारी बगहर किसी इलजाम के दिन धाड़े उनके घर से हम सब की मौजूदगी में जिस तरह उन्हें खेशते वे धक्का देते वे और मैं बात करना चाह रहा हूँ मैं राप्ता कमिटी पाकिस्तान का सरवरा मैं कौमी एसमली में MQM का पार्लिमानी लीडर और लीडर अफ दिय आपोजीशन को हम सब MNA's MPA's इस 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 तरह ले जाया गया पुरी निजाम की बे तौकीरी नहीं हो सकती MQM पाकिस्तान के सरवरा डॉक्टर फारुक सर्तान ने कहा है कि इस शहर के लोग मजजी जिल्नत और रुस्वाई बरदाश्ट नहीं करेंगे हम बड़े पैमाने पर गरिफतारें देने को तैयार है जबकि हमने महाजरों को त अजारुल हसन की गिरफतारी किसके ही मापर हुई है कानून और इनसाफ के लिए हुई है तो वारंड दिखाया जाता इलजाम बताया जाता जिन असम्बली के अपोजीशन लीडर खवाजा इसारुल हसन की गिरिफतारी के वक्त, खवातीम ने भी शदीद मताहमत की और वह मौझूद कारकुनान ने राओ अन्वार के खिलाव शदीद महरबाजी की, कैमेरमेन आसिद नूर के साथ, हफीज बलोच के 21 न्यूस गराची